तफसीली हब्रे शामिल करेंगे एक प्रिख के बाद हमारे साथ रहें जिसमें है वर्ल क्लास सिंथेटिक और ग्लास फाइबर शीट जो प्रिवेंट करेंश शॉर्ट सिर्किट को और देल लंबी लाइफ प्रिच पाव बैक्टरीज क्वालिटी फॉरेबर खैबर पखतूर खौर से शुरू होने वाला सरसब्स इनकिलाब अब करेगा मुल्क भर को सरसब्स शादाब तो सितंबर दो हजार अठारह से मुल्क भर में तस बिलियन सुनामी शेजरकारी मोहिम का आगाज आने वाली नसलों के महفوظ मस्तक्मिल के लिए अपने हिस्से का एक दरख्त लगाएं हकोमत की बिलियन ट्री मोहिम में पाग फाज हकोमत के شाना بشाना होगी वजियाजम इमरान का ने बिलियन ट्री मनसुबह मुल्क भर में शुरू करने का द्रख्त दोराए दफ्सरे खार्चा के दोरान पोदा लगा कर शेजरकारी मोहिम का आगास किया डिरेक्टर जनल आईस पियार मेजर जनल आसर वफूर के मताबिक पाग फौज ने भी शजरकारी मोहिम का आगास कर दिया है जिसको सरसब्द और शादाब पाकिस्तान का नाम दिया दिया है पाक फौज इतदाई तौर पर मुलक भर में 20 लाक पौदे लगाएगी जबके रवा साल मौनसून सीजन के दौरान मजबूरी तौर पर एक करोड दरफ लगाने का हदफ रखा गया है काईज आगास में फरमाया आप तालीम पर पूरा देहान दें अपने आपको अमल के लिए तैयार करें यह आपका पहला फरिज़ा है हमारी कौम के लिए तालीम मौत और जिन्दगी का मसला है पून और पसीना ताप में ले लिया जान रखी यह वो भी हाजर है जब इन दोनों ने अपनी प्रॉपर्टीज बाहर रखी हुई है यह कैसे रोख सकते दूसरों को बाहर पैसा बज़वाने से खर्मत रसूल पे तो मेरी जान भी कुर्बान है खर्मत रसूल पे मेरी जान भी कुर्बान है दौा कीजिएगा कि अल्ला मिया बहासियत मुझमुई तोर पे इस कौम को इसी तरह का जजबा टा करें इंडिया का नेचर ली हमारे से ज्यादा नुकसान होगा और हमारे पास एमानी जजबा भी है जब अवाम कीछे होते हैं जिस तरह माशाला मारे अवाम है पूरा मुल्क यज़ा हो गया तो यह जो स्पेंट है यह फॉज को यह बहुत एक्टी मॉरल स्टैंडिंग दे लेती है आपके एंचर कोई अस्टेंशियेटिल रिजाम नी लगाएगा हमने अपना दाब्त एकलाग तो आपको दिकाया जब आप तश्रीव लेगा मैं तो आपको बहुत मुश्कूर हूँ आप एक टीवी चैनल है बागी सतासी को गोल समा लेगा क्या हम सारी उमर इसी तरह रोते रहेंगे इसका कोई नजर आता है नजदीक में हला उनकी रियास्ती देश्ट्रदी के वज़े से ये मसला हल नहीं हो रहा है पाकिस्तान है तो हम है उस तरफ तबज्ज़ लोगों की कम है युदा जी एक रखने इस Tong five देशता इसके बारे में आपका क्या क्या खया है इंडिया की मदाखलत पाकिस्तानी मौमला पे मुछ ज्यादा हो गई है इसको आप कांडा करदें लिया को खुला रास्ता दिया गया था पाकिस्तान के अंदर मदासर के, वह अब पाकिस्तान ने कंट्रोल कर लिए. जजमेंट पाकिस्तान में जम्हूरी नजाम को कायम करने के लिए बहुत ही एहम संगे मील साबत होगी. कानून देता है, तो मैं रख्याल है कि पाकिस्तान ने बहुत मुनासिफ जवाब दिया उसका आज, जब आनुमरा जैंज्वा का केस उन्होंने ले लिया, मेरी मेरी ख़वर, आपकी ख़वर, पिरकोल आपकी ख़वर, बहुत सारे लोग वाकत भरामत हुए, तो मैं तो इस मैं अन्हेदा हो जाए, मैं अन्हेदा हो जोँगा, फौज के लिए, शबाज शरीफ गूड कॉप है, और नौाज शरीफ बैड कॉप है, जिस तरह वो कहा जा रहा है कि पजाब कॉर्प्रमेंटे, शबाज शरीफ ने पैसे दिये, किसी सिविलिया ने किसी पलिटीशन का शरीफ शरीफ ने किया है, जेनल पाशा ने किया है, तीस लाक नौकरी हमें हर साल चाहिए, हमारे जो बच्चे है, जवान है शोतर जिनकी उमर 20 से 30 साल है, और हमारे पास नौकरियां नहीं है, सारी बजट डिवलिमेंट बंद कर दो, रुसीन कर लो, लेब बना हम उनके सा खर्ण का पैदा यही होता है, लेने वाला मज़े करता है, और इंदा नसले वो गुलाम बन जाते है, हमारे सोच की जो पेख़वराना सलाहिये हैं, वक्त पिसास साथ एक बहुत आला मयार हासिल करती है, लेकिन ये कोई पता नहीं है, जिना क्या तो मार गयता है, आज तक क ची बात इसके न्याजी के साथ, हर पीर, मंगल और बुधरात आठ बचकर पांच मिनिट पर, सिर्फ रोज नियूस बर वल्कम बैख, खबर सामल करते हुए आपको बताएं कि सुप्रीम कोड आफ पाकिस्तान में मुबाइल टेक्स कर्टोती से मुताले केस की समात हुई तो हगूमत की जानब से अट्रॉनि जनरल पेश हुए और एक बार फिर अधालती दाएरा अक्तियार पर अतराज उठाते हुए कहा कि जिसे टेक्स तसथनास चाहिए मुताले का कमिशनर से रुझू करें केक्स के निफास पर अजगो नोटिस की मिझाल नहीं मिलती टेक्स से पर हुकम इमतना के बार इस हकूमत अपनी आमदन के बड़े हिस्से से महरूम है चीफ जास्टिस आसि टेक्स भी हर शेहरी से लिआ जाता है हर टीवी देखने पर income टेक्स लागु नहीं होता लेकिन वो टेक्स देता है मासी में मच्र्की पाक ताकिस सैलाब टेक्स नाफिस हुआ था मच्रकी पाकिस snake अलग हो गया कि कुछ लोगों से टेक्स दाइरे में ना आने के बावजू टेक्स लेना इस केस की बुनियाद बना चीफ जस्टिस ने कहा कि मुबाइल टेक्स का नोटिस पांच जजिस के हुक्म पर लिया गया पांच मौजज जजिस ने हुक्म सोच समझ कर ही चारी किया था एड़ुकेट जनरल सिन ने कहा कि सोचल मीडिया की शिकायत पर डिरेक्टर जनरल एच आर ने नोट लिखा चीफ जस्टिस आफ पाकिस्तान ने कहा कि पांच मौजज जजिस का हुक्म नामा आ चुका है अब ये बातें करना बेफाइदा है जजिस से बालतर कोई हुक्म जारी हो तो अलग बात है माजी में जजिस से बालतर होकर अफसलाम भी नोटिस जारी करते रहे सुप्रीम कोड अफ पाकिस्तान ने अजज खुद नोटिस नमचाते हुए मुबाइल फून कार्ड्स पर तमाम टेक्स बहाल कर दिये और हुक्म इंतना कर दिया चीफ जस्टिस आफ पाकिस्तान आसिफ से खान खोसा ने मुगतसर नामा पढ़ते हुए सुनाया कि सुप्रीम कोड अफ पाकिस्तान टेक्स मामलात में मुदाखलत नहीं करेगी रोजदगर में आगे बढ़ते हुआ आपको बताएं बल्दिया उकारा के चेरमें चुहुदरी मुहमद अजहर और चीफ अफिसर बल्दिया फिदा इफिहार मीर ने जिला भर में तिजावजात के हिलाब ग्रैंड ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया कहते हैं आपरेशन में किसी किसम का कोई घज़ काबले कबूल नहीं होगा मसीत अफिसरात उकारा से मंचा नवीद के इस रिपॉर्ट में बल्दिया उकारा ने जिला भर में नजायत अजहावजात के खिलाफ आपरेशन टेज़ कर दिया आपरेशन चेर्मेन चौदी मुहमद अज़र और चीफ अफिसर फिदाए प्तिखार के हुकम पर किया गया उकारा के गुनजान अबाद इलाके घाजियाबाद में नजायत तजहावजात के खिलाफ में बल्दिया उकारा ने गरेंड अपरेशन का आगाज़ कर दिया इस मौका पर पुलीस की बारी नफरी मगवारी गई ताकि किसी किसम का नाखुशगवार वाक्या पेश ना आ सके इलाका मकीनों ने गलियों और बाजारों में नजायस थाड़े बनाकर रोड को बलाक कर रखा था चीफ अफिसर बद्या ने कहा कि इन अफराद को कबल अजी मतदद नोटस जारी भी किये गए ताकि नजायस तजावज़ात को खतम कर दें लेकिन इलाका मकीनों ने अमल नहीं किया इसलिए मेकमे को मजबूरन एक्शन लेना पड़ा उन्होंने मज़ीद कहा कि नजायस तजावज़ात के खिलाफ जिला बार में गरेंड आपरेशन जारी है जारी आपरेशन में किसी भी किसम का कोई ब्यूजर काबल कबूल नहीं होगा कैमरा टीम फैसन नवीद और अधनान नवीद के साथ मुहमद मन्शा नवीद रोज नियूज बुकाड़ा और सिंद के अजीम बुजर्ग हजरत लाल शेहवास करंदर के सालाना और्स की तक्विबात आज सहवन शरीफ में शूरू हो गई है इस हवाले से नेशनल हाईवेज पर जायरीन को ट्राफिक हाथाते बचाओ के लिए एक इजलास में नकित किया गया हाईवेज और मोटर वेज पुलीस की जाने से इजलास डियाईजी मोटर वे मुहमद सलीम की जिरस्दारत मुनकित हुआ इजलास में सेक्टर कमांडर और देगर अस्दारान ने शिरकत की इस मौके पर डियाईजी मुहमद सलीम का कहना था कि जायरीन को हाई वेस पर हर मुमकिन सहुलियात फरहाम की जाए और अबर स्पीड वाली गानियों के लाफ कारवाई की जाए सेक्रिटरी जरात पंजाब वासिफ खुषीद और सेक्रिटरी जरात पंजाब मुहमद आसिफ की जानिब से कुछ सुलिमान के कबाईली इलाकों का दोरा किया गया इस मौके पर असिस्टर्टर जरी अतलात नवीद अस्मत काहलू, फारुक एहमद खान और दीगर अफसरान भी शामिल थे सेक्रिटरी जरात पंजाब वासिफ खुषीद ने दोरे के दोरान गुफटगू करते हुए कहा के पस्मांदा अलाकों के काश्टकारों की मौईशत में बहतरी लाने के लिए हकुमत पंजाब फ्याजियाना वसाइल बरुएकार ला रही है सीपेक के एहमियत के पेशे नजर कोह सलिमान के अलाकों में और्गैनिक फॉर्मिंग के लिए मतादित स्कीमे मतारिफ कराई जा रही है फलों और सब्जियों की वैल्यू एडिशन के लिए प्रॉसेसिंग यूनिट्स भी कायम किया जाएंगे फॉर्म से मंडियों तक फलों और सब्जियों की तरसील के लिए रोड इंफरस्ट्रक्चर अलाके की अहम जरूरत है जिसे कायम करने के लिए हकूमत पाकिस्तान को काबल अवल तजावीस पेश की जाएंगी कोह सुलिमान के लाकों में जदीद काशकारी के फरोग के लिए फणी रहनुमाई के अमल में तीसी लाई जाएंगी जिसके लिए महकमा जरात के फलेट फॉर्मेशन की खुसूसी टास्क्स सूम दिये गए हैं उन्होंने मजीद कहा कि जंगली हयात की कंसर्वेशन के लिए डॉनर्स को भी शामल किया जाएगा किशन गार्डनिंग प्रोग्राम के तहट अवाव नास को सबसिटी पर ज्यादा से ज्यादा सबसियों के पैकेट्स फराहम की जाएंगे उन्होंने वजीद कहा कि वजीर अला पंचाब सरदार उस्पान बुज़ार की हदायत पर डियरा घाजी खान के कबाली अलाकों में जमीन हमबार करने के लिए महकमा जराद पंचाब की तरफ से पांच अदद बिल्डोजर्स और जेरे जमीन पानी की ड्रिलिंग के लिए एक अदद ड्रिग मशीन महया की जाएगी कबाली अलाकों की नौ यूनियन कांसलों में इस दो साला मनसूबे के तहएद 15,000 घंटे बिल्डोजर्स चला कर जमीन हमबार की जाएगी इस मनसूबे से कबाली पस्पानदा अलाकों में तरक्याती काम होंगे सेक्रेट जनलाद पंजाब मुहमद आसिफ ने कहा कि जनलाद की वहाली पर तीजी से काम जारी है रोद कोहुयों की वज़ा से जमीनी कटाओ को रोकने के लिए ज्यादा से ज्यादा दरख्त लगाए जा रहे है जरात के हवाले से ही खबर शामिल करते हुए आपको बताएं कि डायरेक्टर जरात फैसलाबाद डिविजिन चोधरी अब्दुलहमीद ने डिस्ट्रिक हेड़कौर्टर जरात आफिस जंग का दोरा किया जरात अफसलान की कारकर्दगी रिपोर्ट चेक की जबके दफ्तर के आहादे में पोदा भी लगाया डायरेक्टर जरात फैसलाबाद डिविजिन चोधरी अब्दुलहमीद ने डिस्ट्रिक हेड़कौर्टर जरात आफिस जंग का दोरा किया जिस घुद्रान उन्होंने दफ्तर के आहादा में पोदा भी लगाया और ट्रेनिंग हाल में मुरकदा तकरीब में जलाभर के असिस्टन डायरेक्टर्स जरात आफिसर्स जरात इंस्पेक्टर्स और फील्ड असिस्टन्स ने शिर्क की तकरीब से हिताब करते हुए डायरेक्टर्स फैसलाबा डिविजन चोहदरी अब्दलहमी का कहना था कि हकुम्मत पंजब की जालिब से जरात के शरात के शरात के लाने के लिए तमाम तर वसाल बरुएकार लाए जा रहे हैं किसान किम्यूनटी में नई टेकनालोजी और अच्छी एकसाओं के बीच मतारिफ कराए जा रहे हैं ताकि शुबह जरात में मजीद बेहतरी लाए जा सके उन्होंने तक्रीब में शरात के मलाजमीन को एमानदाई से काम करने फिल्ड में किसानों के मसाल के लिए अमरीक तमात उठाने की हिदाएट की तक्रीब के थाताम पर उन्होंने असिस्टेंट डायरेक्टर्स और जरात अफिसर्स की कारकरदगी रिपोर्ट का जायजा लेने के हमाले से मुनाकिता इच्छास की सदारत भी की जिसके दरान जिराँ बहर के जराँ अफीसर्स की कारकृड़की रिपोर्ट का जायज अलिया क्या उनों ने फार्मिंग ट्रेनिंग्स और किसान कार्ड जमीनी मौाइना और दिगर टारगिट्स के हमाले से अफसरां की कारकृड़की चेकी डिप्टी कमिशनर राजनपूर का तेसिल हेड़कौर्ट हस्पताल जामपूर का अचानक दोरा इंतजामिय को मरीजों कोई सहुलियाग महया करने की हिदायत डिप्टी कमिशनर ने मौडल बाजार का भी दोरा किया और अमजान बाजार के लिए इंतिसमात का जाए जारिया जामपूर से अब्दुलरौफ वालम रिपोर्ट करेंगे डिप्टी कमिशनर राजनपूर राना महमद अफजल ने असेसेंट कमिशनर साइफर रामान बलवानी के हमरा तैसील हेडकोर्टर हस्पिताल जामपूर का अचानक दोरा किया इस दोरान उनोंने हस्पिताल के तमाम वार्ज का महाना किया और मरीजों से हस्पिताल इंजामे के जानिब से फराम की जाने वाली साहलतू के बारे में भी मालूमात हासल की डिप्टी कमिशनर ने एमर्जनसी रूम में सफाई के इंतजामात पर अदम इत्मनान का इजार किया और तमाम मामलात को दुरस्ट करने की हदायत जारी की उन्होंने जच्चा बच्चा वार्ड में भी सहूलतों के अदम फुकदान का नोटिस लिया बाद ज़ा उन्होंने माडल बजार जामपूर का विजिट किया और मुजवजा रमजान बजार के साइट का मौइना किया उन्होंने बेतरीन इन्जाम पर इत्मनान का इजार किया और मनेजर माडल बजार तैयर खांगोंदल की कारकरदेगी को सरहा कैमिरमेन राफेली के साथ अब्दरोब बालाम रोज न्यूज जामपूर असिस्टन कमिशनर कांशिफ डोगर का तहसील हेड़कौर्टर हस्पताल का दोरा मरीजों को दी जाने वाले तिब्बी अमदाद और सहुलियात का मौाइना किया असिस्टन कमिशनर कांशिफ डोगर ने तहसील हेड़कौर्टर हस्पताल का दोरा किया मरीजों को दी जाने वाली तिब्बी अमदाद और सहुलियात का मौाइना किया इस मौके पर असिस्टन कमिशनर का कहना था कि डॉक्टर्ज और पेरामेडिकल स्टाफ अपनी तवाम तर तवज्जों मरीजों के बेहतर एलाज और मौनासब देखवाल पर मस्कूर करें गर्मियों के मौसम है ठेंडे पानी का इंतजाम करें माहूल को साफ सुत्रा रखें हस्पिताल में वैक्सिनेशन का इशू था जिसे हाल करा दिया गया इनका मजीद कहना है था कि हस्पिताल में आने वाले मरीजों के साथ हुश इहलाकी से पेशाएं गुजराट के थाना कंचा के हदूर तारा गर्ड में हातून का कतल पोलीस ने पेशावाराना महालत से वकूआ को खुदकुशी का रंग देने वाले सफाग कातल को गिरफतार कर लिया पोलीस के मताबर गुजराट तारा थाना कंचा पोलीस को इतला मौज़ा तारा गर्ड कला में खातून ने पंके से लड़कर खुदकुशी कर ली है इस इतला पर एसे चोधाना कंचा इंस्पेक्टर एर्फान सफदर पुलिस टीम के हमरा फोरण मौके पर पहुँचे और वकवा के मुक्तलिफ पहलों से तफ्तीश शूरू कर दी वकवा के अदला फोरण डी पियो सेयद अली मौसिन को दी गई जिरों ने डियास पी सदर स और पे शवराना महारत से इस अंदोनाक वारदात को ट्रेस कर लिया डी एस पी सदर साथ भाई ने एक गले में फंदा डाल कर उसे गतल किया था बार रज़ा बड़ी चालाकी से वकवा को खुदकुशी का रंग दे दिया गया था सफाग कातिल को गिरिफतार करके इसके खिलाफ थाना कुंजा में मकतूला की वालदा की मुदायत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया मुद्जिन ने एतराफे जर्म कर लिया खबर आपको दें कि रिजिनल पुलिस आफिसर शारिक कमाल सिदीकी ने डिस्ट्रिक पुलिस आफिस में जदीद केम्प्यूटराइज ड्राइविंग टेस्स संटर का इफता कर दिया जिसमें शहरियों को ड्राइविंग लाइसंस बनवाने के लिए एक हिच्छा तले सहुलियात में उस्सर होंगी मैनुल ड्राइविंग टेस्ट के बचार कम्प्यूटर के जरीए उमीदवारों का टेस्ट लिया जाएगा और ड्राइविंग लाइसंस के लिए फाइल में मुफ फरहाम किये जाएंगी जिससे शेरियों को सहूलियात के साथ साथ वक्त भी बच्चत होगी डीपियो आफिस पहुचने पर आर पी ओ शारिक कमार्च सदीकी का डीपियो साहिवाल केप्टन मुहम्मद अली से मुलाकात हुई एस पी इन्वेस्टिकेशन शाहिदा नूरीन और जुम्ला एस डीपियो ने इनका पुर्तबाक इस्तखबाल किया और उनको फूलों का गुल दस्ता भी पेश किया गया पुलीस की चाको चुमत दस्ते ने इनको सलामी पेश की डीपियो कैप्टन मुहम्मद अली स्याह ने आर पी ओ शारिक कमार्च सदीकी को साहिवाल पुलीस की जानब से किये अवाम दोस्तिक्तमात और क्राइम किंट्रोल के होले से ब्रीफिंग दी और डिस्टिक्ट पुलीस आफिस में ने कयाम किये गए कम्प्लेंट सेंटर आई टी आपरेशन्स रूम और पी आर ओ आफिस एंड पुलीस आफिशन्स वेटिंग रूम इस्तक्बालिया दफ्तर और हिदमत मरकस का विजट कराया और इनको डी पियो साहिवाल की जानब से सुमेनियर पेश किया गया इस मौके पर आर पियो शारिक कमाल सिदीकी ने डिस्टिक्ट पुलीस साहिवाल की जानब से किये अवाम दोस्त अक्तमात और क्राइम कंट्रोल के हमाले से जिला हज़ा की कारकरदगी को साहिवाल में मिसाली करार दे दिया पंचाव पुलीस की बढ़ी बदली और आई जी बदल किया लेकिन रिश्वत लेने की आदफ ना बढ़ दे मेरे पांस टाइम में ही रिश्वत दो के तो हतकड़ियां खोलूगा पुलीस अहलकार की रिश्वत लेने की एक और वीडियो मनज़रियां पर आके मुस्थवत लेने के वाखियात मनज़रियां पर आने का सलसला ना रुक सका और चंद रोज काबल मुझफरगर शहर के वस्थवत कमिटी चोक के दरजी की दुकान पर कपड़े सलाई करवाने आने वाले नोजवान समेथ पांच नोजवानों को थाना सिवल लाइन पॉलिस ने पकटकर कारकरदगी दिखाने के लिए शराफ फरोग करने का मुकदमा धच किया था जिसके बाद गरिफतार नोजवानों को अदालत में पेश किया गया तो अदालत ने जमानत मनजूर करते हुए उन्हें रहा करने का हुकम दिया लेकिन पुलिस कॉंस्टेवल की वर्दी में मलबूस एहलकार नोजवानों से रहा करने को इंकार कर दिया और कहता रहा कि जल्दी करो मेरे पास टाइम नहीं है रिश्वत दोगे तो हदकड़ियां खोलूंगा जिस पर ग्रेफतार नौजवानों के बुरसा ने एहलकार से तंग आकर दस हजार रुपे रिश्वत दी जिसकी वीडियो शेहरी ने बना ली इस मामले पर तर्जमान पूलिस ने मौकिफ में कहा है कि अहलकार के खिलाफ रिश्वत के इल्जाम की तहकिकात कर रही हैं जिम्दारों के खिलाफ सक्त कारवाई होगी केपी के फूड अथार्टी ने अप्टाबाद के मुगत बाहजारों में सफाई सुथराई के हवाले से दुकानदारों में आगाही पैदा करने के लिए मौहिम का आगाही दिया फूड सेफ़्टी अफसरान ने शॉप टू शॉप जाकर दुकानदारों को आगाही दे किसी पर तफसिलां से आगाह करेंगे अबटाबाद से नई मावान के पीके फूड अथर्टी ने एप्टाबाद के मुखतलिफ बजारों में अशिया खुर्दोनोश फरुख करने वाले दुकानदारों में सफाई सुथराई और मेयारी अशिया मार्कीट में फरुख करने के लिए गाही मौहिम का आगाज़ कर दिया इस दुरान पहले में शिया खुर्दोनोश फरुख करने वाले दुकानदारों को बताया गया कि वो सबसे पहले अपने कारोबार को अथर्टी के साथ रिजिस्टर करवाने के लिए अपनी अपनी दुकानों का लाहसांस आसल करें एक हफ़ते के बाद जिन दुकानदारों के पास लाहसांस नहीं होगा इनकी दुकानों को सील कर दिया जाएगा साथ-साथ फूट सेफटी अफीसर नुमान और डाक्टर मुक्तियार ने शाब टुशाब जा कर मलावट से पाक शिया की खरीदो फरोख और टोपी मास्क वगारे के बारे में अगाई फराम की उन्होंने कहा कि जब सुफाई होगी तो खरीदार आपके पास ज्यादा से ज्यादा आएंगे जब आप लोग अथर्टी के कवानीन को फालो करोगे तो खरीदार खुद खुद आपके पास रुकने पर मजबूर हो जाएगा इस मौक पर दुकनदारों को ब्रीफ करते हुए फूड सेफटी अफीसर ने कहा केमरेमेंट टीम के साथ नहीं मवान रोज नियोज एप्टबाद यहां वक्त्राइक प्रेक का हमारे साथ रहीगा प्रण पर मेरे साथ अजय झाल आई रबिकुमा तुक्जिबार। रह्मतें जब बरस्ती हैं तो बंदे की पोर पोर इस रिम जिम में भीग जाती हैं। पैतुल्ला के दामन में उतरती तजल्यात हो। या दरे नभी ﷺ की चौकट पर बरस्ता नूर। ये मकाबात मेहनत से नहीं रह्मत और अता से नसीब होते हैं। इभाम की गर्द कितनी ही आलूदा क्यों नहों रह्मत की घटाएं उमड़ती हैं और फैसला कर देती हैं। फिर दरे नभी ﷺ सारी रह्मतों और दरे काबा की सारी तजल्यात के साथ अपने आशिक और अपने बंदे पर खुल जाता है। असाकर पाकिस्तान के सरवरा, जेनरल कमर जावेद बाजवा इन ही रह्मतों में भीग कर वतन लौटे हैं। दरे काबा सरवरा ने हुकूमत और रियासत के लिए तो महर्मानिया नुटाते वा होता रहा। असाकिर पाकिस्तान के सरबरां के लिए पहली दफ़ा साइबान रह्मत बना जिससे वो और उनकी एहलिया फैजियाब हुए दुआ है और तवक्कों भी कि वो इही इनायात और बरकात के सद्के इसलामी जम्हुरिया पाकिस्तान की फलाहो तरक्की में इसलाम के सच्चे सिपाही के तौर पर अपना किरदार अदा करें इसलामी एक्षिए आपर आपना की इसलामी बरकात के सच्चे साथ अबादो एक्षिए पर अपना की फजेए अवे शोब्दाब में तालुकाद की उल्चने हो जा पाक अमरीका तालुकाद की गिर्हें के शिद्गर्दी के खिलाफ जंग हो जा वाटा और वर्गुस्तार में जारी प्रॉक्सी अफगानिस्तान से उबरते चेलंच हो जा सीपेक से फूटते इमकानात कर जहाने नौ खिद्धे की तज़्विराती मदो विज़र पर दलील, उताले, नहकीक और तवाजन का संगत प्रोग्राम डिफेंस मेटर्स अमजद श्रेप के साथ डिफेंस मेटर्स अर्बूर जमेरा शाम साथ बचकर पांच मिनिट पर सिर्फ रोस न्यूस पर हर रोज पाकिस्तान वे सुख का आगाज रोज नामा पाकिस्तान सरदार्खान म्याजी की सेरे दारत इसलामाबाद रावर पिंटी, मुजफराबाद, कराची और कोईटा से वेलकम बैक, रोजनगर में आके बढ़ते हूँ आपको बताएं, पिशावर प्रेस कलब के बाहर यंग फार्मस्ट कम्यूनिटी ने अपने मतालबाद के हक में इहतिजाजी मुज़ारा किया मुजाहरे में मर्दों के साथ साथ हावतीन फार्मस्ट ने भी बरपूर शिरकत की, यंग फार्मस्ट का कहना था कि हुकमत मसलसल हमारे मतालबाद नजर अंदास कर रही है पिशावर से एजास खान रिपोर्ट करेंगे पिशावर प्रेस कलब के बाहर यंग फार्मसिस्ट कम्यूनिटी आफ पाकिस्तान ने अपने मतालबाद के हक में इहतिजाजी मुजाहरा किया मुजाहरे में मर्दों के इलावा खावतीन फार्मसिस्ट ने भी बरपूर शिरकत की मुझाहिरीन ने हातों में बैनर्स और प्लेकार्ट उटा रखे थे जिन पर इनके मतालबात के हक में नारे दर्श थे मुझाहिरीन का कहना था कि हकूमत हमारे मतालबात मसलसल नजरांदास कर रही है मुझाहिरीन ने ड्रग रूल्स 2017 के निफास को यकीनी बनाने के लिए हकूमत से मतालबा किया 2017 के ड्रग से रूल्स में जो अमेंडमेंट केपी गॉर्डमेंट के में ने कराये थे उसको इन दे टू सिर्स इंप्लिमेंट कराये जाएं उसमें कोई रिलक्सेशन ना दी जाए हम किसी रिलक्सेशन को बरदाश नहीं करें क्योंकि दो नमबर दवाईया मार्कीट में बेशुमार बहुत जादा मिगदार में मौजूद है और उसमें कोई चिक नहीं है मुझाहरीन का ये भी कहना था कि MTI एक्ट में रेगुलर असामियों पर फार्मसिट की मुकररा तनखुआ के तहिते हैं तैयनाती की जाए हम चारे कि ड्रग रूस 2017 के इंप्लिमेंटेशन और हमारे साथ जो के टिक्री भी है उस पर डिस्ट्रिब्यूशन मुझाहरीन का कहना था कि फार्मसिट में तरामीम के साथ साथ इंडस्ट्रियल सेक्टर से वाबस्ता फार्मसिट के मसाइल हंगामी बुनियादों पर हल किये जाए मुझाहरीन ने पिशावर प्रेस कलब के बाहर हकूमत के खिलाफ शदीद नारे बाजी की मुझाहरीन का कहना था कि हकूमत जब तक हमारे मतालबात तस्लीम नहीं करती हमारा इहतिजाज जारी रहेगा कैमरामें सेथ शेजाद काजमी के साथ मुझाहरीन ने डियाच की अस्पताल से प्रेस कलब तक रेली निकाली मजीद तफसिलां मरदान से फजल हक केस रिपोर्ट में यंग डाक्टर इस्सेशन मरदान का अपने मतालबात के हखमे इहतिजाज तीसरे रुजबी जारी है मुझाहरीन ने डिच्च की अस्पताल से प्रेस्टब तक रेली निकाली मुझाहरीन ने हाथों में पले कार्ट उटा रखे थे जिस पर इनके मतालबात के हक में नारे दरच दे मुझाहिरीन से खताब करते हुई यंग डाक्टर इससेशन के सदर्जिया और रामान और दीगर का कहना था के हकुमत के नामनासिब रविया के खिलाब यंग डाक्टर अपने जायज मतालबात के हल के लिए इखतिजाज पर है हकुमत की M.O.1, D.H.A. और R.H.A. एक्ट में डाक्टरों को मुझावरित अबल में मुकमल तोर पर नजर दास कर दिया है हमान रहीम आज हमारे मुतालबात हकुमत के सामने हमने रखे वे उन में D.H.A. और R.H.A. और उसमें मास ट्रांसफर M.T.I. इसमें एर्रेगुलिरिटीज एक नाकाम सिस्टम के इंप्लिमेंटेशन के खिलाब जो परिफरी हॉस्पिटल में लाया जा रहा है जो के ओवाम दुशमन और डाक्टर कम्यूनिटी का दुशमन है हमारे सर्विसिस का ख्याल नहीं रिका गया हमें मुशावरत में नहीं बिटाया गया हमें इतिमाद में नहीं लिया गया और हकुमत ये एक पास करने जा रही है जिसके खिलाब पूरे खेबर बुखतुनफा में के पी डी सी खेबर बुखतुनफा डाक्टर कॉंसल के काल पर हरताल जारी है मुकर्रीन ने कहा कि हकुमत होश के नाखुले और डाक्टरों के मतार्बाद हल करे बस्तूरत दीकर एक नखतम होने वाले इहतिजाज शूरू करने पर मजबूर हो जाएंगे केमराटीम के हमरा फजलहक रोज निउस मरदान हानेवाल के डिस्ट्रिक हस्पताल में हस्पताल इंतसामिया के नारवा रवई के लाफ पैरा मेडिकल स्टाफ और डाक्टर्स का इहतिजाज रुकाफटे खड़ी करके जहान या रोड ब्लाक कर दिया गया मरीज रुल के गुज़िशन रुज मुबईना तोर पर एमेस की इमा पर एमेस ने डिस्पेंसर से हिता कामेज रवई रवई एक्तियार किया बाद रुज़ा डिस्पेंसर्स को पॉलिस के हवाले कर दिया गया जिसके बाद डॉक्टर्स और पैरा मेडिकल स्टाफ ने एमेस और एमेस के खिलाफ शदीद इहतिजाज करते हुए सुवाई सेक्टरी हेल्थ से जिमादारों को मौतल करके उनके खिलाफ कानूनी कारवाई करने का मतादबा किया है जबकि जिन्हें इंतजामिया के दर्मयान होने वाले मौतल की नाकाम हो गए है दूसरी तरफ मरीज डॉक्टरों की हरताल के वज़ज़ सफ परिशानी में मौतला है हम सबसे पहले डॉक्टर सुमेरा अश्रफ और उसके बाद जो दिगर अड्मिरिस्टेटिव स्टाफ है उनकी सस्पेंशन जाते हैं तब तक हम में से कोई कहां पर नहीं जाएगा जब तक इन लोगों के सस्पेंशन और्डर्स हम लोगों को नहीं मिलते है आल पाकिस्तान कलर्क असोसियेशन की जानब से एहतजाज की कॉल पर बीपुर्खास डिवीजिन की जानब से डीसी आफिस से एम ए जनाह रोड तक इहतजाजी रेली निकाले गई रेली की क्यादत आल पाकिस्तान कलर्क असोसियेशन के सबाई सदर मुराद अली चाचर ने किया इस मौके पर आल पाकिस्तान कलर्क असोसियेशन के सदर सदर मुराद अली चाचर और दीगर ने अपने किताब में कहना था कि बढ़ती हुई मेंगाई को बदे नजर रखते हुए हमारे मुतालबाद टाइम स्केल, 40 कोटा, मेडिकल अलाउंस और मेंगाई के नास्ब से तन्हुआ बढ़ाई जाए चोटी मुलाजमین को अपडेट किया जाए और हुने कहा कि पूरे सिंद से इहतिजाजी तहरीक शुरू की है अब इस्लाबाद के एवानों के सामने इहतिजाजी मुझाहरे और धने देंगे मतालबात की मनजूरी तक इहतिजाज जारे रहेगा इहतिजाजी रेली में तमाम सरकाई एडाव के मुलाजमین ने बड़ी तादात में शिर्कत की कुंद कोट में अपका की जानिफ से मतालबात की मनजूरी के लिए जिला भर में दफ्तरों के ताला बंदी करके डिस्ट्रे कमपलेक्स से प्रेस कलब तक इहतिजाजी रेली काए निकाग किया है अल पाकिस्तान कलड़ किससीएशन की जानिफ से बाज़ों पर सियाभ पर्टियां बांदकर इहतिजाजी रेली निकाले गए इहतिजाज के दूलान मझाहरी ने सहापईयों को बताया कि हकूमत हमें टाइम स्केल, कन्वेन्स, अराउंस, हाउस ट्रेंट समेथ हमारे दीगर जाइस मतालबात नहीं मान रही उनका मज़ीद कहना था कि हमारे जाइस मतालबात मंत्रूर ना किये गए किसान बोर्ट पाकिस्तान उकारा के मरकजी सीनियर नाइब सदर मिया फारू कहना ने कहा है कि हकूमत किसानों का मौशी कतल बंग करे वरना सडकों पर दमा धम मस्त खल अंदर होगा खात, बीज, जरीद, व्यात और बिजली यूनिट्स की किमतों में इसाफ़े से किसान तपकार शदीद मतासर हुआ है हकूमत किसानों के लिए एक ये तमाम वादों से मुकर गी है और महगाय में होशरबा इसाफ़े से किसानों का मौशी कतल किया जा रहा है हकूमत का अगर ये ही रवया रहा तो किसान वोट पाकिस्तान मुल्क भर के लिए चानों सुबह में साथ इहतिजाश की काल देगा और चानों सुबाई समयत इस्वाद में भी पारलिमेंट का गिराओ करके धरना दिया जाएगा अन हेलात का इसानों अन्होंने एक हंगामी मीटिंग के दुरां किसान वोट के उफ्दिदान से हिताब करते हुए किया उन्होंने कहा कि जराद जो मुल्की मौशीट की रीड की हडी की मानत है उसे हाद्म करने की मर् восumूम साजश की जा रही है इस साज़िश को ना काम बनाने के लिए किसानों को तमान तर्स चाह से मफदात को बलाय ताक रखते हुएं सिर्फ जराइक की तरक्षी की यक्चा होना पड़ेगा और अपने हकोग की जंग लड़ना होगी किसानों के इस तरक्सार को रोकने के लिए हकोमत को हंगामी बुनादों पर एक्तामा करने की जरत है किसान बोर्ट पाकिस्तान अपने किसान भाईयों की फलाव बहबूत के लिए हमावा कोशा है मंडी बहावदीन शहर और गिर्दोनावा में तेज आंधी और तुफानी बारिश ने जरत हल कर दिया मंडी बहावदीन शहर और गिर्दोनावा में तेज आंधी और तुफानी बारिश ने जरत हल कर दिया आंधी और तुफानी बारिश के बाईस ताना रोट पर वाके कहीं दरख जड़ों से उकड़ गए जबके बिजली की तारे भी जमीन बोस हो गए जिसके बाईस बिजली का निजाम बुरी तरह मतासर हो गया जबके मुतालिका में काई घंटे कुजरने के बावजूद भी बिजली का निजाम बहाल करने में नाकाम दिखाए दिये हैदराबाद से खबर शामल करते हैं जहां गर्मी के शिदत में इजाफे के साथ ही बेचतर अलाकों में पीने के पानी का बहरान संगीन हो गया जबके शहरी पानी की बूंद बूंद को तरस गए जबके दूसरी जानिब टेंकर्स माफिया का कारोबार खूब चबाक उठा है इसी पर तफसिलाथ लेंगी हैदराबाद से आशिक हुसेन के इस रिपोर्ट में हैदराबाद शहर और गिर्दोनवा में गर्मी की शिद्धत में इजाफे के साथ ही शहर के बेशतर अलाकों पका किला गुरू नगर अफंदी टाउन हाली रोड टंडू तयब में पानी का बहरान पैदा हो गया है जबके पानी की किल्लत के बाइस शहरी बुन-बुन को तरस गए है पानी ये गफ्टे से पानी नहीं आ रहा है पानी आता भी है तो बदबुदार पानी आता है और मज़िद होगे अंदर वज़ू करने के लिए पानी नहीं है पका किला गली नमबर एक घुला मुसरी स्कूल का बैक साइड है यहां अरसा जरास से पानी की बड़ी किल्लत है लोग बहुत बेजार है शबरात का जो दिन था वो भी बगर पानी के गुजारा है उसके साथ साथ आप रमज़ान शरीफ की आमद है इसके साथ साथ जो है लोग बहुत परिशान है शेरियों का कहना है कि वो मुन्तखिब नमाइन दो M.P.A.M.N.A. को भी पानी की किल्लत के बारे में कई बार आगा कर चुके हैं शेरियों ने वासा हुकाम से मतालबा किया है कि रमज़ान मुबारक से कबल पानी की किल्लत का नोटिस लेकर फरामिया आपको यकीनी बनाये जाए कैनल टीम के साथ आशिक हुसेन, रोज नियूस, हधराबाद जिला टंडू अलायार में अध्यार की बढ़ती कीमतों से शेहरी परेशान है रोज नियूस से बात करते हुए शेहरीों ने कहा कि इस मेंगाई में दो वक्की रोटी कमाना मुश्किल है हैसे में अध्यार की कीमतों में होई शिर्बा इजाफे से परिशानी में मजीद इजाफा हो किया है मज़ीद अफसिलात के लिए टंडू अलायार से शेहजाद बुहारी की एरेपोर्ट देखिए मुलक बर में मेंगाई का दूपान अरूज पर है अच्छिया पॉर्डो नोज की बर्तिवी कीमतों ने पहले ही गरीब अवाम की कमट तोड़ कर रख दिये तो दूसरी जानिब रही सही कसर अध्याथ की बेलगां कीमतों ने पूरी कर रख की है रोज नीज से गुर्टू करते हुए गर्डो लयार के शेरियों का कहना था कि इस मेंगाई में वक्त की रोटी के लिए जदो जयत करना बड़ा मुश्किल है ऐसे में अध्याथ की बर्तिवी कीमत हमसे जीने का हग भी चीन रही है परेशानी है, और यह के जो अफ्ते की दवाई लेने हाले वो अभी एक दिन या दो दिन की रेगुलर लेने है जो त्यारी वाले है वो अपने हसाब से लेंगे, उफ्ते की लेने हाले वो तो अभी लाजमी है महिंगाई होगी इस वज़ा से जिलाटंडो अलयार की आवाम ने हकुमत पाकिस्तान और चिन हकुमत से अद्वियात की बड़ी कीमतों को राहरास पर लाने की अपील की है कैमरामें जबर बुखारी कैमरा से शजाद बुखारी रोज नियूस चंडो अलायार रोज नियूस पर खबर मस्चों होने के बाद इंतसामिया हरकत में आ गई गरीब बाल और गर्द नवा में कुत्तों को तलफ करने की महिम शुरू कर दी गई गरीब बाल और गर्द नवा में ड्रॉड किलिंग महिम शुरू कर दी गई और जिनेन कॉंसल गरीब बाल के सेकेरिटरी नवीद आबास के सर बराही में टीम तश्किल दी गई कुत्तों को जहर दे कर हात्मा की अचारा है सेक्ट फ्री नवीद अबास के मताबिक गरीब वाल और गिर्द नमाह में ड्रॉग किलिंग महिम जारी है अबारा कुतों को तर्फ किया जारा है जिली महकमा बहबूद अबादी नंकाना साहब के जिरे तमाम हाफ़ता बहबूद अबादी के सिलसे में वाल बिर्टन में वाली बॉर्ट की नमाईशी मैच का निकात किया क्या रिल्बिक ग्राउंड वाल बॉर्टन में नंकाना ग्रीन और फैसलावाद वाल्ट के माबैन होने वाले ये नमाईशी मैच नंकाना ग्रीन की टीम ने संसरी खेस मकाबले के बाद 22 के मकाबले में 24 पॉइंट से जीत दिया फाइनल मैच दो गहंटे तक जारी रहा जिसे शायकीन की एक बड़ी तादाद ने देखा और दिल्चस्प मैच से खुब लुटफ़न दोज हुए डिस्रिक्ट पॉपॉलेशन वेलफेर आफिसर मलक कास्षिफ मुखदार और साबक M.P.S. सेद अबराह हुसेंट शाह मैच के महमाने खुसूसी थे जिनोंने जीतने वाली टीम और नुमाया कारकदगी का मुझाहरा करने वाले खिलाडियों में इनामात और शर्ट्स तक्सीम की शाकीन वाली बॉल्ग ने वार्बरिटन जैसे छोटे शहर में बेहतरीन मैच के इनाकाद पर जिली महकमे बहुदा अबादी की कावशों को सरहा कोहर प्रेस कलब में एक रोज़ा वर्क्शॉप का इहतमाम किया गया सर्टिफिकेट भी तक्सीम किये गया इसी पर मज़ीद अफसिलाद देखेंगे कोहर सी यासीन आवान की इस रिपोर्ट में कोहर्ट सुसाइटी फार होमन राइट्स और पर्जलर शाप पाकिस्तान के जेरे इहतमाम कमिनिटी और मीडिया के नुमाइंदों की एक रोज़ा वर्क्शाप को हार्ट प्रेस टलब में मनकित की गई जिसमें डिरेक्टर शार्प मिस मेमुना, मिस यमनी, फील्ड मनेजर ग्यास गिलानी, लायर शार्प मुसदिक बनूरी एडुकेट डिप्टी डिरेक्टर आवान कमिशनरेट गोहर रहमान वदीगर ने शिरकत की मेमान खास के फराइज गेर सरकारी तंजीम करवान अमल के चेरमें सलीम इलताफ एडुकेट ने सरांजाम दिये मिस मेमुना ने तमाम वर्क्शाप के अग्राज औ मकासित पर रोशनी डाली मसद्दिक बनूरी एडुकेट ने मिडिया के किरदार पर इजार ख्याल किया और ग्यास अलदीन गिलानी मिस यमना ने इनसानी साइकालोजी के मुक्तलिफ पहलों का इहाता किया इनसानी हकुक समयद आगवान माजिरिन के हकुक और बेनलाकवामी ताफ़स पर बातचीत की गई इस हावाले से अकवाम मताहिदा के कावनिन पर भी नजर डाली गई वर्क्शाप के एक्तिताम पर तमाम शरका में असनात तक्सीम की गई मेमाने खुसी साली मिलताफ एडुकेट को शील्ड भी पेश की गई कैमरामेन वहाब लशाक के साथ यसीन आवान रोज न्यूस को हाट रोज लगर के स्वलिजन सफिल वक्त के लेतना ही अभी एक ब्रेक जिसके बाद हाजर होंगे हेडलाइन्स के से हमारे साथ रहेगा रहे जिसता है जिस की खारीस मेंडकी याप आधिर्ण एफशास के सामस्ट भी रहेशा ऑ जतीछ रहेगा करोंगे जिसका बादेफे बादेर Aa little आ पिदके रहें लेटाइन्स झाल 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 आप क्या कनेक्शन या लिंक देखते हैं पावर्टी और मिलिटेंसी के दर्मिया कई वुजुहात हैं जिनके बिना पर इसो खालात में पाटा में खराब हैं खवातीन दिफा के मोहताज हैं कि मर्द उसके दिफा करें बें दिफा करें इसने बड़े नकिलाडी हैं नस्यासी हैं आप एक क्रिमिनल को इजाज़त दे रहे हैं कि वो एक पार्टी को हैड करें जब कि पुलिटिकल पार्टी जो है ये एक मशीनरी का हिस्टा है जो अंदर जाते हैं ना मुबैल से तश्वीर लेते हैं फिर आज के दिकाते हैं कि ये मेना पर्टी को इरेक्ली एलेक्टिड होना चाहिए जो सिल से नाम पर ता हुँ इसको पंजाब से पार्टी रेक्ट रहा है। जो हीरो था आपका ये उनकी नजरों में उनको गिराने के लिए और नीचे एक कनथे करने के लिए कि के देखो ये हो रहा है साथिय रेविया हो या एरान हो दोनों मुमालिक जो हैं आज कल पर हो अमेरिका बने हो मुसल्मान दुनिया में फिरकावारान बन्यादों पर जंगे करवाना ये इस बड़ी स्ट्राइटिजी का हिस्सा है हमारे बचे चुओं से मर रहे हैं इस तरफे ठुपिया का बच्चा रखें सुमालिया का रखें और थर का बच्चा रखें इनों में से मुझे पचान के बताएं पाकिस्तान का बच्चा कौन सा है देखिये प्रोग्राम डिपेट हारपीर और मंगल की राख ग्यारा बच कर पांच मिनट पर सिर्फ रोज न्यूज पर सदार खान याजी साब आएं रोज टीवी के दुबा के सालिया बचा के इनका सिपान देए ये रोज टीवी जो है पहला पाकिस्तान का टीवी है जो पांच वक्त की अजान पांच वक्त की अजान अल्ला ताला इनको सुर्प्रू करेगा और बहुत सी बातें बचसे पहले बताएं ये भी इनकी खुबी है कोई पाकिस्तान का चैनल नहीं है जो पांच बत की अधान देता हो इनका प्रोग्राम कल में इनके साथ था इनके साथ में बाचीत कर रहते हैं इनके प्रोग्राम में तो अधान का वक्त हुआ तो इनकी एंकर ने का इन्याई साफ प्रोग्राम कट करें इसको ब्रेक लें क्योंकि अधान का वक्त हो गया सुभानला ये मुस्लमान होते हैं ये बात होती है ये बासक त्रेसर पर पूरा उतरने का रहे नुस्खा जो है मुझे बहुत कुछी है सुभानला ये बहुत पुराने दोस्त हैं और मुलके बहुत बड़े क्या कहिए वफदार हैं मुहिब बतन है और हमेशा मुलकी अच्छाए के लिए खिद्मत के लिए बातें करते हैं और आपका जो रोस टीवी है बहुत ही अच्छा काम कर रहा है और मुझे बड़े खुशी है मुबारक बात देता हूँ हलाग की नजाकत इस बात की मुतकाजी है के हिसासे जिम्यदारी गालब आए और मीडिया खुद को एक जापते इखलाग की तहदीदात का मुखातिब बनाए पाकिस्तान ग्रुप आफ न्यूस पेपर एक ऐसा इदारा है जो इसलाम से अपनी दाबस्तगी और पाकिस्तान से अपनी गहवत को असासा और सरमाया समझता है रोज डियूज एक मुकमल फैमिली चैनल है जो इसलाम के आला असूलों और पाकिस्तानियत से वावस्तगी पर यकीन रखता है ये ग्रुप जिम्यदाराना सहाफत को अबवली तरजी देता है हमारे पेशे नजर सतहियत, मुनाजरा, मजादला और समस्री नहीं बलके मकसदियत, मुकालमा और समाच की तामीर है और अगर हम सिर्फ जूट को एक्टिवेट करने का काभियाब हो जाएगी, तो मैं ये समझे हूं यही से रगलावास है हमारे लिए एक तोटली डिफरेंट सेटप नीज होने चाहिए अस्टब पाकिस्तानिया इन मकासद के पेशे नज़र हमावक्त कुछ हजूल हमारे पेशे नज़र है हम एक मजभी तालिमात और दस्तूरो कानून की रोशनी में एक जापते इखलाब का ऐलान करते हैं और एहद करते हैं कि इस पर कारबंद हैं और इंशालला रहेंगे रोजनीऊस शाने रसालत इमाद सल्लैलाहु आलगाली वसिल्म के तह فस को सर्माया हयात और तोशा आफरत समझता है हमारा इ生ाती और नश्याती गृप शाने रसालत इमाद सल्लैलाहु आले वनियागा पाकिस्तान को हर हाल में यकीनी बनाएगा और एम्दिया एकराम, उम्हातल मौमिनीन, एहल बे, फुलफाय राशदीन और साहबा एकराम के मकाव मर्तमे का तकद्स हर हाल में मलहूजे खातर रखेगा। ना ही कोई ऐसी चीज़ नश्र करेगा जिस से फिरका वराना जजबात को फरोग मिलें, रोज न्यूज और पाकिस्तान ग्रूप ओफ न्यूज पेपर के नजदीक, अजाब ये साहफत की वो हदूत, बिल्कुल धरुस्त है, जो तस्तूरे पाकिस्तान के आजिकल 19 में बयान की गई है, आजिकल 19 की पासदारी के जजबे के साथ, ये ग्रूप खबर, प्रोग्राम या कोई मदाद, नश्र या शाया नहीं करेगा जो इसलाम की शान शौकत और पानीम के खिलाफ हो, पाकिस्तान के दिपा, वकार और सलामती के तकाजों के मुनाफी हो, अमनियामा के लिए नुकसान दे हो, या इखलाकियान और तैसे भी और शाहिस्तो पाकिस्तान के सलामती, खुदमफ्तारी और वकार के तहफुज को यकीनी बनाया जाए, कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं चलाया जाएगा जिस पे तश्रत और तश्रत गर्दी, नसली या गरोही मुनाफरत पर मपनी मबाद हो, वहाशी हो, बेहुदगी हो, या कुछ ऐसा मब जो मौाशरे की अमूमी अफला के एक डार से फरोग तरहो, जोजनी उस किसी के मजभ या मजभी अतायत की तोहीन पर मपनी कोई खबर, इश्तिहार या प्रोग्राम नहीं चलाएगा, नहीं कोई ऐसा मबाद हमारे ग्रुप के अखबारात में शाया होगा, ये ग्रुप प जाकर करते रहेंगे, हमाइन और जमूरियत पर यकीन रखते हैं और इन तमाम कौण गुदो को तस्लीम करते हैं जो इसलामी जमूरिये पाकिस्तान के दस्तूर ने हम पर जिमेदारी की सूरत में आयद कर रखी है, अल्ला हम्यों नासर हो, पाकिस्तान, जिन्दबाद झाल